देश के कई राज्यों में हुए चुनावों से यह तय हो गया है कि चुनावों में महिलाएं बड़ी भूमिका निभा रही हैं। वे जीत में बड़ा फैक्टर साबित हो रही हैं। उनका वोट प्रतिशत लगातार बढ़ा है। इस बार भी Madhya Pradesh में हो रहे पंचायत चुनावों में महिलाएं जीत में अहम भूमिका निभाएंगी, इसलिए सभी दलों और उनके प्रत्याशियों की महिला वोटर्स पर खास नजर है। बीजेपी जहां महिलाओं को जीत का प्रतीक बता रही है, तो वहीं महिला को लेकर कांग्रेस का कहना है कि महिलाएं ही लोकतंत्र को जिंदा रखे हुए हैं। वोटिंग के लिए महिलाएं केवल शहरों में ही नहीं बल्कि गांव में भी घरों से बाहर निकल रही हैं। जानकारी के मुताबिक Madhya Pradesh में साल 2005 के बाद से मतदान में महिलाओं का प्रतिशत लगातार बढ़ा है। साल 2005 के बाद से महिलाओं ने पुरुष मतदाताओं की तरह ही वोटिंग में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। साल 2014-15 के चुनाव में महिला मतदाताओं ने वोट प्रतिशत के मामलों में पुरुष मतदाताओं के बराबरी कर ली। साल 2004-5 की बात करें तो पुरुष मतदाताओं का वोट प्रतिशत 78.84 तो वहीं महिला मतदाताओं का वोट प्रतिशत 74.58 रहा। 2009-10 में पुरुष मतदाताओं का वोट प्रतिशत 81.7 रहा तो वहीं महिला मतदाताओं का वोट प्रतिशत 79.21% रहा। साल 2014-15 में पुरुष मतदाताओं का वोट प्रतिशत 83.59 रहा तो वहीं महिला मतदाताओं का वोट प्रतिशत 83.17% रहा। Madhya Pradesh के चुनावों में महिलाओं के बढ़ते वोट प्रतिशत को लेकर बीजेपी का कहना है कि मोदी सरकार आने के बाद लगातार महिलाओं के कल्याण के लिए योजनाएं चल रही हैं। महिलाएं जीत में बड़ा फैक्टर है। उत्तर प्रदेश के साथ साथ अन्य राज्यों में हुए चुनावों में महिलाओं ने ये बात साबित भी की है। महिलाओं का वोट प्रतिशत बढ़ना बीजेपी के लिए शुभ संकेत है। वहीं कांग्रेस का कहना है कि महिलाएं अब जागरूक हो रही हैं, वे ग्रामीण इलाकों से बाहर निकलने का साहस कर रही हैं। महिलाएं वोट बैंक नहीं है बल्कि सही फैसले लेने की शक्ति दिखा रही हैं। महिलाओं के चलते ही लोकतंत्र जिंदा है। अब ये बयान बताते हैं कि सभी पार्टियों की चुनावों में महिलाओं पर विशेष नजर है।